ओम कामदेवाय विद्महे पुष्पबाणाय धीमहि तन्नो अनंग प्रचोदयात। ये इतना प्रभावी मंत्र है कि जिस जिस पर इसको लगाया गया है आज तक ये कभी विफल नहीं हुआ, बशर्ते कि आपको पता हो कि इसको किस तरीके से लगाया जाता है। तो होली पर मैं आपको बताऊंगा कि भगवान कामदेव के इस गायत्री मंत्र को किस तरह से प्रयोग में लाया जा सकता है। आपको करना इतना है कि गुलाब जल और थोड़ी सी केसर लेकर उसके ऊपर आपको इस मंत्र को एक हज़ार आठ बार होली की रात्रि में पढ़ना है। और सुबह जब होली ढुलंडी हो उस दिन आपको ये किसी भी अपने साथी पे लगा देना है। यकीन मानिएगा कि जिस पर भी आप ये गुलाल या फिर ये रंग लगा देंगे वो ज़िंदगी भर के लिए आप ही के रंग में रंग जाएगा। ये अति गोपनीय उपाय है जो मैंने आज तक किसी को नहीं बताया, लेकिन विषय की गंभीरता को देखते हुए मैं आपको ये साझा कर रहा हूँ और इसको प्रयोग में लाइए और मुझे बताइए कि आपके लिए इसने कितना जो है काम किया है। बहुत सारे लोग मेरे पास आते हैं जो कि वन साइडेड लव में फंसे होते हैं और किसी भी तरह से सामने वाला कोई रिस्पॉन्स नहीं दे रहा होता। उसमें बस आपको एक छोटा सा उपाय कर देना है। इस रंग को किसी भी अपने साथी पे लगा दीजिए और हफ्ते भर का समय दीजिए। हफ्ते भर के भीतर भीतर वो जो भी है साध्य व्यक्ति है वो आपके प्यार में इतना व्याकुल हो जाएगा कि उसे खाने पीने का भी होश नहीं रहेगा। ये इतना प्रबल उपाय है कि इसके सामने सारे उपाय फीके हैं। एक बार इसको ज़रूर आजमाइएगा। इस तंत्र को आप होली, दिवाली, पूर्णिमा या फिर किसी भी शुभ नक्षत्र में कर सकते हैं। यदि इसे सुबह सुबह किया जाए तो बेहतर होगा, क्योंकि सुबह का जो कर्मकांड में सुबह के समय को उचित बताया गया है वशीकरण के लिए, तो दस बजे से पहले पहले या बारह बजे से पहले पहले अगर आप इसको कर लेते हैं तो वो ग्रीष्म ऋतु में आ जाता है। इस तंत्र को करने के लिए सुबह का समय जो है वो सही रहेगा। अगर बारह बजे के आप बाद करते हो तो अभी तक मैंने इसको टेस्ट नहीं किया, लेकिन सुबह के लिए ये सही है। बारह बजे से पहले पहले इसको कीजिए तो ग्रीष्म काल में ये हो जाएगा और इसके बाद जो ये रिज़ल्ट आपको देगा उससे आप आश्चर्यचकित रह जाएंगे। किसी भी तरह की जानकारी के लिए मुझे कॉल कीजिएगा triple nine two eight four सोलह पच्चीस पर। धन्यवाद।